अपने मैक को गिफ्ट करना है? ओहो, अमीर लोग। क्या आप अपने मैक को किसी को सेल करना चाहते हैं, गिफ्ट करना चाहते हैं या फिर Handover करना चाहते हैं? इन सारे केसेस में आपके लिए जो बेस्ट सॉल्यूशन होगा वो यही होगा कि आप अपना डेटा डिलीट करके या फिर कंप्लीटली उसको reset करके अपने मैक को किसी को Handover कीजिए या फिर सेल कीजिए, ताकि जो आपका डेटा है वो किसी के पास न जाए या किसी के हाथ में न लगे। तो अपने मैक को आप कैसे reset करेंगे वो भी कंप्लीटली। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अभिषेक और आप देख रहे हैं AbhiTechy। तो चलिए बिना देरी के वीडियो में हम आगे बढ़ते हैं और सीखते हैं कि अपने मैक को हम कंप्लीटली कैसे reset करेंगे। अपने मैक को reset करने से पहले जो पहला स्टेप है या फिर मोस्ट कंपलसरी स्टेप है वो ये है कि आप अपने मैक का जो जो भी डेटा है उसे कहीं पे बैकअप कर ले, या तो एक्सटर्नल SSD की मदद से, एसडीडी की मदद से, या फिर iCloud पे या कोई भी ऑनलाइन स्टोरेज, क्लाउड स्टोरेज, जो भी आप जहां पे भी चाहते हैं, मेक श्योर कर ले कि आप अपना डेटा सारा कुछ बैकअप कर चुके हैं, क्योंकि इस प्रोसेस में आपका जो भी डेटा है वो सारा कुछ डिलीट हो जाएगा। तो इसलिए आप अपना डेटा सारा कुछ बैकअप कर लें, उसके बाद इस प्रोसेस में आगे बढ़ें। अपने मैक में डेटा को बैकअप करने के लिए आप इनबिल्ट फीचर जो टाइम मशीन है उसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं। टाइम मशीन को यूज करने के लिए आपको सिस्टम प्रेफरेंसेस में चले जाना है और उसके बाद यहाँ से सिलेक्ट कर लेना है टाइम मशीन को। टाइम मशीन को आप जैसे सिलेक्ट करेंगे आपको एक ऑप्शन मिलेगा सिलेक्ट बैकअप डिस्क। अगर आप फर्स्ट टाइम यूज कर रहे हैं तो आपको एक डिस्क यहाँ पे सिलेक्ट करना होगा। तो कोई भी एक्सटर्नल ड्राइव लगाकर, जैसे SSD हो गया या फिर एसडीडी हो गया, आप इसको लगाकर यहाँ पे अपना बैकअप डिस्क सिलेक्ट कर सकते हैं। लेकिन मेक श्योर कर ले कि जो आपका डिस्क है एक्सटर्नल डिस्क, वो आपके मैकबुक के या फिर मैक के हिसाब से जो स्पेस आपके मैक में है, सिस्टम कॉन्फ़िगरेशन में है, उसके हिसाब से वो इक्विवेलेंट हो या फिर उससे ज्यादा हो। जैसे कि अगर मेरा जो मैकबुक है वो पाँच सौ बारह जीबी का है तो मैं पाँच सौ बारह जीबी वाले SSD का ही इस्तेमाल करूंगा या एसडीडी का या फिर उससे ज्यादा, क्योंकि मुझे टाइम मशीन की मदद से मुझे कंप्लीटली अपने मैक का बैकअप बनाना होगा। तो मैं इस प्रोसेस में बैकअप करके नहीं दिखाऊंगा, आप सिंपली यहाँ पे आकर इस प्रोसेस में आगे बढ़ सकते हैं और अपना सिस्टम का या फिर मैक का अपना बैकअप क्रिएट कर सकते हैं। दूसरा जो स्टेप है वो है अपने iCloud ID को साइन आउट करना, ताकि अगर आप किसी को अपना मैक Handover कर रहे हैं या फिर गिफ्ट कर रहे हैं तो उनको एक्टिवेशन की कोई प्रॉब्लम ना हो या फिर आपका जो Apple ID है वो इस डिवाइस से लिंक्ड न रहे, इसलिए आप इसको साइन आउट कर लें। साइन आउट करने का प्रोसेस सिंपल है, आपको यहाँ पे सिस्टम प्रेफरेंसेस में चले जाना है और उसके बाद फिर Apple ID पे क्लिक करके ओवरव्यू में चले जाना है और उसके बाद यहाँ साइन आउट बटन पे क्लिक करके अपना जो मैक है उससे अपना Apple ID को साइन आउट कर लेना है। अगर आपका साइन आउट बटन काम नहीं कर रहा है तो मैंने रिसेंटली एक वीडियो बनाया हुआ है साइन आउट बटन फिक्स करने के लिए कि जो ग्रेड आउट हो गया है उसको कैसे हम फिक्स करेंगे, तो वो मैं लिंक दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, आप उस वीडियो पे जाकर कंप्लीटली देख सकते हैं कि अपने मैक से आपको अपना Apple ID कैसे हटा पाएंगे आप। अगला जो स्टेप है वो है फाइंड माई मैक को डिसेबल करना। तो आपको ये करना मैंडेटरी है ताकि आपके Apple ID में वो डिवाइस आपका शो ना करे या फिर आगे चल के एक्टिवेशन का प्रॉब्लम ना हो। जो भी आप जिनको देने वाले हैं अपना मैक या फिर किसी को सेल करने वाले हैं तो उनको आगे चल के कोई प्रॉब्लम ना हो, इसलिए आप अपने Apple ID से इस फाइंड माई मैक को डिसेबल कर दीजिए और उसके बाद फिर आप reset करने के लिए तैयार हैं। तो फाइंड माई मैक को डिसेबल करने के लिए आपको यहाँ आईक्लाउड वाले सेक्शन पे चले जाना है और उसके बाद फाइंड माई मैक जो दिया गया है उसके बगल में जो चेक बटन है उसको अनचेक कर देना है। अनचेक करने के बाद आपका Apple ID सामने आएगा और यहाँ पे आपको पासवर्ड इनपुट करने के लिए पूछा जाएगा जो कि आपका Apple ID का पासवर्ड है। तो आप यहाँ अपना Apple ID का पासवर्ड इनपुट कर दीजिए। अब आप तैयार हैं अपने मैक को पूरी तरह से reset करने के लिए। तो चलिए हम अपने सिस्टम को ऑफ करते हैं और उसके बाद प्रोसेस में आगे बढ़ते हैं। तो मैं यहाँ से सिंपली अपने सिस्टम को शट डाउन कर लूंगा। ऑफ करने के बाद आपको अपने मैक को फिर से रीस्टार्ट करना है, लेकिन रीस्टार्ट करने से पहले ये ध्यान में रखना है आपको कि कमांड और आर बटन दोनों एक साथ प्रेस कर ले पहले और उसके बाद फिर पावर बटन को प्रेस करें। ये कमांड और आर बटन आपको तब तक प्रेस किए रहना है जब तक कि आप एप्पल लोगो ना देख लें। उसके बाद जैसे ही आपको एक प्रोग्रेस बार दिखे आपको कमांड और आर बटन को रिलीज कर देना है। थोड़ा वेट करिए। वेट करने के बाद आपको एक ऐसा पॉपअप मिलेगा या फिर विंडो मिलेगा मैक ओएस रिकवरी के नाम से। यहाँ पे आप देख रहे होंगे कि आपका यूजर जो आपने क्रिएट करके रखा हुआ था मैक में वो आपका यहाँ पे शो हो रहा है। तो आपको इस पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद नेक्स्ट करिए और यूजर का जो पासवर्ड था आपका मैक का वो यहाँ पे इनपुट कर दीजिए और उसके बाद क्लिक करना है कंटिन्यू पे। कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ मल्टीपल ऑप्शंस दिखेंगे, restore from time machine, reinstall macOS Monterey, Safari और डिस्क यूटिलिटी। आपको चले जाना है डिस्क यूटिलिटी में। डिस्क यूटिलिटी में जाने के लिए आप एक बार उस पर क्लिक करिए और फिर कंटिन्यू पे क्लिक कर दीजिए। जैसा कि आप देख रहे होंगे डिस्क यूटिलिटी में आपको यहाँ पे मल्टीपल वॉल्यूम्स शो हो रहे होंगे। एक इंटरनल है और एक डिस्क इमेजेस है। तो हमें डिस्क इमेजेस वाले जो वॉल्यूम है उसमें कोई छेड़छाड़ नहीं करना है। आपको चले जाना है इंटरनल वाले पे। जैसा कि यहाँ पे मैकिनटॉश एचडी मेरा वॉल्यूम शो हो रहा है तो इस पे मैं क्लिक करूंगा और क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे करना है इरेज। इरेज पे क्लिक करिए और क्लिक करने के बाद यहाँ पे नेम आप जो भी चाहें अपना मैकिनटॉश एचडी के जगह पे जो भी नाम रखना चाहते हैं आप वो रख सकते हैं, लेकिन मैं प्रेफर करूंगा कि मैकिनटॉश एचडी ही आप यहाँ पे रखें। और उसके बाद फाइल फॉर्मेट में यहाँ से आप मल्टीपल ऑप्शंस आपको दिए जाएंगे, वो आप सिलेक्ट कर सकते हैं, लेकिन नॉर्मल वे में या यूं कहें तो डिफॉल्ट वे में जो भी होगा वो APFS suitable होगा यहाँ पे। तो APFS को यहाँ पे सिलेक्ट करिए और सिलेक्ट करने के बाद फिर से इरेज पे क्लिक कर दीजिए। इरेज पे क्लिक करने के बाद थोड़ा देर वेट करना है जब तक ये कि हमारा ये जो वॉल्यूम है वो डिलीट हो रहा है। तो हमारा जो वॉल्यूम है या फिर जो पार्टीशन था हमारा वो डिलीट हो चुका है, फॉर्मेट हो चुका है। अब आपको यहाँ सिंपली डन करना है। डन पे क्लिक करने के बाद आप देखेंगे कि हमारा जो वॉल्यूम है वो डिलीट हो चुका है। इनकेस अगर आप बूट कैंप का इस्तेमाल कर रहे हैं या फिर एक और पार्टीशन आपने क्रिएट करके रखा हुआ है जिसमें दूसरा ओएस आपने इंस्टॉल किया हुआ है, तो हो सकता है कि आपका वो कंप्लीटली यहाँ से इरेज ना हो, तो उसके लिए आपको मैनुअली करना पड़ेगा। जैसा कि यहाँ पे बूट कैंप है, मैं इस पर क्लिक करूंगा और उसको इरेज कर लूंगा, या फिर आप पार्टीशन पे क्लिक करिए और पार्टीशन पे क्लिक करने के बाद जो बूट कैंप वाला एरिया है उसको सिलेक्ट करके यहाँ माइनस बटन पे क्लिक कर दीजिए और उसके बाद फिर से अप्लाई पे क्लिक कर दीजिए। आपसे पूछा जाएगा कि आपका जो ये पार्टीशन है आप उसको डिलीट करना चाहते हैं, तो यहाँ पे पार्टीशन पे क्लिक करके और उसके बाद फिर वेरीफाई कर देना है आपको इसको कंटिन्यू करने के लिए।
तो जैसा कि देख रहे होंगे कि मेरा जो इंटरनल स्टोरेज है या फिर इंटरनल जो वॉल्यूम मेरा पहले से था पार्टीशन, वो मेरा पूरा स्पेस यहाँ पे शो हो रहा है। ये चीज़ें हो सकती हैं कि आपके केस में ना दिखे क्योंकि आ, मैंने बूट कैंप पहले से क्रिएट करके रखा हुआ था, बूट कैंप पार्टीशन था मेरा। आपका हो सकता है कि नहीं हो तो ये चीज़ें आपको ना करनी पड़े, लेकिन मैंने इसलिए बता दिया अगर आपने बूट कैंप भी इंस्टॉल करके रखा हुआ है अपने सिस्टम में तो ये प्रोसेस आपके लिए हेल्पफुल हो सकता है। इस प्रोसेस को फॉलो करने के बाद आपको डिस्क यूटिलिटी में ऊपर यहाँ एप्पल आइकन के बगल में डिस्क यूटिलिटी पर क्लिक करना है और उसके बाद फिर क्विट कर देना है। क्विट करने के बाद आप फिर से वही उसी विंडो पे आ जाएंगे जो कि पहले हम लोगों को इस प्रोसेस में स्टार्ट में मिला था। तो यहाँ से इस बार आपको सिलेक्ट करना है Reinstall MacOS मॉन्टरे या फिर जो भी ओएस आपका जो लेटेस्ट ओएस होगा इसमें इंस्टॉल्ड वो आपको यहाँ पे शो करेगा। तो Reinstall MacOS मॉन्टरे पे क्लिक करेंगे हम और उसके बाद फिर कंटिन्यू पे क्लिक कर देंगे। कंटिन्यू करने के बाद आपको इंस्टॉलेशन प्रोसेस में फिर से कंटिन्यू करना है और थोड़ा इंतजार करिए जब तक कि प्रोसेस ये आगे न बढ़े। फिर आपको टर्म्स एंड कंडीशन को अग्री करना है नेक्स्ट स्क्रीन पे, फिर से अग्री पे क्लिक करिए और उसके बाद यहाँ से आप सिलेक्ट कर लीजिए वो ड्राइव जिसमें कि आप अपना macOS को इंस्टॉल करना चाहते हैं। तो अगर आपने कोई अलग से एक्सटर्नल SSD वगैरह इसमें इंसर्ट करके रखा हुआ है तो वो चीज़ें आपको यहाँ पे शो होंगी, लेकिन जैसे मेरे केस में यहाँ पे सिंगल मैकिंटॉश SD एक शो हो रहा है, मेरा जो इंटरनल ड्राइव है, तो मैं इसको सिलेक्ट कर लूंगा और सिलेक्ट करने के बाद यहाँ से कंटिन्यू फिर कर दूंगा। इस प्रोसेस में आगे बढ़ने से पहले आपको एक और पॉपअप मिलेगा जिसमें कि है your computer is not connected to a power source. तो इसका मतलब ये है कि मैंने जो अपना मैक है वो पावर सोर्स से कनेक्ट किया हुआ नहीं है, चार्जर कोई भी कनेक्टेड नहीं है मेरा। तो अगर आपके मैक में बैटरी है तो ये चीजें ठीक है, अगर नहीं है तो आप अपना चार्जर कनेक्ट कर लें ताकि प्रोसेस के दौरान ये बीच में आपका बैटरी की वजह से ऑफ ना हो जाए। तो मैं यहाँ कंटिन्यू करूंगा, लेकिन मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप चार्जर लगाकर ही ये चीजें करें, क्योंकि मेनली कभी-कभी होता है कि ये ज्यादा टाइम ले लेता है जिस कारण की बैटरी ड्रेन हो जाती है और सिस्टम ऑफ हो जाएगा। तो जो आपका प्रोसेस है या फिर जो इंस्टॉलेशन फाइल है वो करप्ट हो सकता है और आपको आगे चल के इसमें प्रॉब्लम हो या फिर आपको फिर से ऑपरेटिंग सिस्टम को इंस्टॉल करना पड़े डाउनलोड करके कहीं और से। तो इसलिए आप बेहतर होगा कि चार्जर कनेक्ट करके ही इस प्रोसेस में आगे बढ़े। तो हमारा जो macOS Monterey है वो हमारा इस डिस्क में इंस्टॉल हो रहा है। आ, जैसे यहाँ पे टाइम शो हो रहा है about two hours and nineteen minutes remaining. तो ये डिपेंड करता है कि ये कितना टाइम लगता है, आप उतना देर इंतजार कर लीजिए क्योंकि आपको इसमें कुछ करना नहीं है, ये प्रोसेस जो है वो खुद ब खुद कंप्लीट हो जाएगा। macOS को री इंस्टॉल होने के बाद आपका मैक फिर से बूटअप होगा, लेकिन इस प्रोसेस के दौरान आपका मैक दो तीन बार हो सकता है कि ऑफ हो या फिर स्टार्ट हो, तो आपको घबराने की बात नहीं है, प्रोसेस में आप बने रहिए। और उसके बाद फिर जैसे ही आपका सिस्टम या फिर मैक बूट होगा, बूट अप होने के बाद आपको एक वेलकम स्क्रीन मिलेगा, आपको कंट्री और रीजन सेलेक्ट करने का, यानी कि जो आपका जो मैक है वो कम्प्लीटली reset हो चुका है, ये फैक्ट्री कंडीशन में जा चुका है। अब आप इसमें सेटअप कर सकते हैं या फिर आप किसी को Handover करना चाहते हैं, सेल करना चाहते हैं, वो आप यहाँ से आसानी से कर सकते हैं। इस स्टेप पे आने के बाद आपको सिंपली आपका जो मैक है वो अपने पावर बटन की मदद से आप उसको ऑफ कर दीजिए, क्योंकि आपको यहाँ पे सिस्टम को ऑफ करने का कोई भी ऑप्शन नहीं मिलेगा, इसलिए आप पावर बटन को प्रेस कर रहिए, जिसकी मदद से आपका जो मैक है वो ऑफ हो जाएगा। तो इस तरह इन स्टेप्स को फॉलो करके आप अपने मैक को कम्प्लीटली reset कर सकते हैं, या यूं कहें तो factory reset कंडीशन में ला सकते हैं। मैं उम्मीद करता हूं ये वीडियो आपको अच्छी लगी। अगर अच्छी लगी तो कृपया लाइक करें, कमेंट करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और साथ ही साथ AbhiTechy चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, ताकि आपको ऐसे ही मजेदार टिप्स और ट्रिक्स वाले वीडियोस हमेशा मिलते रहें।